Welcome to shorthand vidyalaya. दोस्तों, ये 200 शब्द प्रति मिनट की डिक्टेशन है जिसमें 1000 शब्द हैं। ठीक है, किसी एग्जाम में नहीं आता, लेकिन आप लोग कमेंट करके बोल रहे हो तो आपके लिए डिक्टेशन प्रोवाइड कर रहे हैं। ठीक है, रेडी स्टार्ट। उपाध्यक्ष महोदय, उद्योगों का निरंतर विकास खेती के विकास के साथ जुड़ा हुआ है। कृषि उत्पादों का उपयोग करने वाले उद्योगों के लिए यह आवश्यक है कि वे कृषि उत्पादन बढ़ाने का हर संभव प्रयत्न करें। नकदी फसलों में अनुसंधान कार्य को अधिक तेज किया जा रहा है। उद्योग भी इसमें निश्चय ही सहायता दे रहे हैं, लेकिन मैं उनसे यह अनुरोध करूंगी कि वह शोध के लाभों को किसान तक पहुंचाने के प्रयत्न में सरकार की सहायता करें। अब समय आ गया है कि अधिक प्रयत्न से देहाती इलाकों में उपभोक्ता वस्तुओं व खेती में काम आने वाली चीज़ों के बाज़ार को हाथ में लिया जाए। इस उद्देश्य के लिए हमें नए तरीके अपनाने होंगे। जैसा कि आपने अभी कहा कि पिछले कुछ महीनों में हमारे निर्यात में कमी आई है। आत्मनिर्भरता के अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए हमें नए नए उत्पादों का निर्यात बढ़ाने की ओर अधिक ध्यान देना है। निर्यात की आवश्यकताओं को पूरा करने को उच्च प्राथमिकता देना सरकार की नीति है, विशेषकर जहां क्षमता के विस्तार, दुर्लभ वस्तुओं के आयात और विस्तार का संबंध है। हमें विभिन्न वस्तुओं की घरेलू मांग को नए उत्पादों के निर्यात की वृद्धि के रास्ते में बाधक नहीं होने देना चाहिए। यदि वर्तमान योजना के दौरान निर्यात में सात प्रतिशत की वृद्धि दर को प्राप्त करना है तो इसके लिए इंजीनियरिंग के सामान के उत्पादन में पंद्रह से बीस प्रतिशत वृद्धि करनी होगी, क्योंकि इस समय उत्पादन की तुलना में हमारा निर्यात कम है, अतः इतनी निर्यात वृद्धि करना कठिन नहीं होगा। लेकिन अपने राष्ट्रीय प्रयास में इसको सर्वोच्च प्राथमिकता देकर ही हम इस काम में सफल हो सकते हैं। आपके संघ द्वारा तकनीकी योग्यता वाले बेरोजगार लोगों को काम देने के प्रयास के बारे में सुनकर मुझे बड़ी प्रसन्नता हुई है, परंतु एक और वर्ग के लोग भी हैं जिन्हें सरकार और औद्योगिक समूहों की सहायता की आवश्यकता है। आपात स्थिति के दौरान सुरक्षा की आवश्यकताओं के पूरा करने के लिए बहुत से शिक्षित युवकों को सेनाओं में कमीशन प्राप्त अफसरों के रूप में भर्ती किया गया था, जिन्होंने अपनी सेवा के दौरान प्रशंसनीय नेतृत्व तथा निर्णय शक्ति का परिचय दिया। इनमें कुछ को हाल में सेवा मुक्त किया गया। इन अफसरों को सरकार पुनः नौकरी देने की कोशिश कर रही है। मुझे आशा है कि इस सत्कार्य में निजी उद्योग भी सरकार की सहायता करेंगे। ऐसे अफसरों के बारे में जानकारी देने के लिए रक्षा मंत्रालय का पुनर्वास महानिदेशालय सहर्ष तैयार रहेगा। इसी मंच से अपने विशेष भाषण में मैंने उन लोगों का जिक्र किया था जो सक्रिय रूप से संघ के सदस्य नहीं हैं। मेरा अभिप्राय संघ के सदस्यों की पत्नियों से है। मैंने सुना है कि वे समाज कल्याण के कार्य कर रही हैं, फिर भी मैं उन्हें एक सुझाव देना चाहूँगी जिससे मेरे विचार में आप भी लाभान्वित होंगे। यह लोगों को नौकरी देने के बारे में है।
उपाध्यक्ष महोदय, एक आदमी की टांगे ना हो परंतु वह अच्छा लेखक, अच्छा टाइपिस्ट या खजांची हो तो हो सकता है। इन लोगों के प्रति समाज को उसकी जिम्मेदारी के प्रति आह्वान करना आवश्यक है। इन्हें पुनः बसाना हमारा नैतिक कर्तव्य भी है। यह समस्या तो एक तरह से सदा से हमारे साथ रही है, परंतु पिछले युद्ध में हमारे जवानों के हताहत होने से यह समस्या और जटिल हो गई है। यह एक ऐसा काम है जिसे समाज कल्याण कार्य में लगी महिलाएं सफलतापूर्वक कर सकती हैं। बहुत से देशों ने तो ऐसे सैनिकों के कुछ प्रतिशत के पुनर्वास के कानून बना दिए हैं। हम इस सीमा तक तो नहीं जाना चाहते, लेकिन हम इस समस्या के सहानुभूतिपूर्ण एवं मानवीय समाधान के लिए आवश्यक उत्सुक हैं। अभी मैंने देश में धनी और निर्धन के बीच की विषमताओं का उल्लेख किया। यह बड़ा कड़वा सच है जिससे हम एक क्षण के लिए भी नज़रअंदाज नहीं कर सकते। हमारा हर काम हमारे ऐतिहासिक प्रभावों एवं परंपराओं, संस्कारों और स्थितियों तथा हमारे शहरों, गाँव में उपलब्ध वर्तमान स्थितियों द्वारा निर्धारित होता है। इस समस्या के हल में शायद अधिक समय इसलिए भी लगा है कि हमने सरकार के लिए लोकतंत्र का रास्ता अपनाया है और लोकतंत्र में लोगों को सरकारी तंत्र के और सामाजिक विषमताओं के विरुद्ध और अपनी आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए आवाज़ उठाने की पूरी स्वतंत्रता है। हमारे यहाँ ऐसी कोई रोक नहीं है कि इन कठिनाइयों के समय पर दूर न होने पर लोग इनका राजनीतिक लाभ न उठाएं। मुझे राष्ट्रीय आंदोलन का आरंभिक काल याद आ रहा है। तब देश की प्रमुख राजनीतिक पार्टी पहले सरकार को मांग पत्र और विरोध पत्र भेजकर ही संतोष कर लेती थी, परंतु महात्मा गांधी द्वारा आंदोलन की बागडोर संभालने पर देश को नया नेता और नई दिशा मिली, जिनका उसने भरपूर उपयोग किया। इसका परिणाम यह हुआ कि देशवासियों का आत्मबल बढ़ा और सामाजिक परिवर्तन की गति तीव्र हुई। कई बड़े बड़े उद्योगपतियों एवं व्यवसायियों ने भी राष्ट्रीय स्वाधीनता के आंदोलन में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। जैसा कि दार्शनिक कहा करते थे, महान कार्य करने से करने वाले में भी महानता का कुछ अंश अवश्य आ जाता है। इस प्रश्न का उत्तर तो आपको स्वयं ढूंढना पड़ेगा कि क्या आजकल के उद्योगपतियों का काम व नाम भी उतना ही ऊंचा है जितना कि भारत के युगांतरकारी उद्योगपतियों का था, जिन्होंने राष्ट्रीय आंदोलन के दिनों में भारतीय उद्योगों को पुनर्जीवित किया। मैं यह चाहूँगी कि यह संघ केवल उद्योगपतियों के विचार विमर्श का मंच न बनकर ऐसी संस्था बने जो अच्छी से अच्छी किस्म की निष्ठा, जनसेवा, राष्ट्रीय आत्मनिर्भरता व स्वाभिमान का, जो किसी भी राष्ट्र के लिए सबसे बड़ी चीज़ है, अनुकरणीय उदाहरण प्रस्तुत करें। लेकिन सरकारी कानूनों व आदेशों द्वारा ही कोई देश संसार में सम्मान प्राप्त नहीं कर सकता। स्टॉप। तो दोस्तों बताइएगा कितना आप लोग लिख पाए हो, ठीक है।